Hello and welcome to this class, आज के class में हम लोग करेंगे text tool, okay, so how to write a text, so मैं Krita में जाता हूँ, एक नया layer ले लेता हूँ, okay, so यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, मैं मान लिजी यह vector layer ले लेता हूँ, यहाँ पे, यह सब layer hide कर देता है, like this, okay, so now I go to my text tool, text tool का हम पे है, देखिये, उपर यहाँ प करना है, आपको click करके drag करना है, okay, तो computer आपके लिए एक box दे देगा, ऐसे, okay, यहाँ पे आप type कीजिए, आपको जो भी लिखना, okay, मैं लिख दूँगा, मान लिजीए, I am a designer, ऐसे मैंने लिख दिया, आप कोई भी font चूज कर सकता है, यहाँ पे font है, bold है, italic है, जो भी 6 है, मैं इसको select करके size इसको 18 कर देता हूँ, save, okay, save करना से क्या होगा, यह आपका preview screen में दिखा देगा, अगर आपको ठीक लगेगा, तो close कीजिए, ठीक नहीं लगा, तो थोड़ा changes कीजिए, like मैं bold कर दिया, उसके बाद save कर दिया, यहाँ पे देखिए, screen में update हो गया, transform box आ रहा है, ऐसे आप select करके इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं, shift पकड़के, press enter, okay, so इसको vector shape में बनाने से क्या होगा, आप इसको बड़ा करेंगे, तो distortion नहीं होगा, इसलिए कोई भी आप shape draw करते हैं, line ये वाला, ये वाला, या यहां तक, या फिर यहां तक, freehand path, इस इससे आपको आसानी से हो जाएगा, okay, so this is how we write the text, so text is very easy, so T tool लिया, click करके एक box किया, link दिया, select करके इसका font चेंज किया, okay, press कर दिया, okay, this is a very short video, so text हमने ऐसे लिख दिया, इसका font भी हम लोग कैसे change करेंगे, दिखिए जब आप इसके ऊपर आते हैं, okay, so text tool में जाईए, इ यहां पर आके आप इसका font, font बाकि सब चेंज कर सकता है, मुझे यह design थोड़ा change करने को इच्छा हुआ, यह वाला, मैंने यह वाला दिखिए, यहां पर आया, screen में नहीं आएगा, यहां save करना है, तभी जाके आपको यहां screen में दिखाई देगा, अगर आपको ठीक लगा, तो close किजिए, means after typing also you can go to the text tool and double click over this, वो box open हो जाएगा and you can do the font changes and all, okay, thank you.